Hello guys, welcome to your channel knowledge is power. तो यहाँ पे हम आ, class 8 के जो स्क्वायर एंड SQUARE ROOTS का चैप्टर है, chapter6, आ, उसका page91 में है। और यहाँ पे एक try these है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। इसमें पूछा गया है, आ, ये दोनों के दोनों हम इस पे सॉल्व करेंगे इस वीडियो में। तो which of, जैसे यहाँ पे दिया है 123 का स्क्वायर, 77 का स्क्वायर, 82 का स्क्वायर, 161 का स्क्वायर एंड 109 का स्क्वायर। स्क्वायर का मतलब आप 123 मल्टीप्लाइड बाई 123 को आप लिख सकते हैं 123 का स्क्वायर, ठीक है। इसका मतलब यही है, सेम नंबर को दो बार मल्टीप्लाई, मतलब आपस में मल्टीप्लाई करना है सेम नंबर को, तो उसको इस फॉर्मेट में लिखा जा सकता है, ठीक है। अभी वो पूछ रहा है which of, इनमें से कौन सा नंबर है जिसका एंड उसका यूनिट डिजिट या वन, वंस डिजिट आपका 1 होगा। किसका हो सकता है? जैसे यूनिट डिजिट को अगर उसी के साथ मल्टीप्लाई करोगे, 3 को 3 के साथ, यहाँ यूनिट डिजिट कौन सा है, यहाँ 3 7 2 1 9, इसको उसी के साथ मल्टीप्लाई करोगे तो पता चल जाएगा आपका स्क्वायर का यूनिट डिजिट क्या होगा। जैसे 3 का 3 9 नहीं हो सकता, 7 का 7 49 नहीं हो सकता, 2 का 2 4 नहीं हो सकता, 1 का 1 हो सकता है, और 9 मल्टीप्लाइड बाई 9 81 उसका भी हो सकता है। यानी कि 161 और 101, सॉरी, 109 का स्क्वायर आपका 1 डिजिट के साथ एंड हो रहा है, ठीक है। तो अब चलते हैं नेक्स्ट में। तो इसमें दिया है which of the following numbers would have digit 6 at unit place. तो ऐसा इस स्क्वायर्स का यूनिट डिजिट में 6 किसका हो सकता है, जिसका ये 19 है, 19 का 9 यूनिट डिजिट है, उस 9 यूनिट डिजिट को उसी 9 के साथ मल्टीप्लाई करोगे, अगर लास्ट में 6 आ रहा है तो फिर आप उसको बता सकते हो। जैसे यहाँ पे 9 है तो 9 इंटू 9 कितना होता है, 81 होता है, तो इसका नहीं हो सकता। 4 इंटू 4 16 होता है, 16 होता है, तो इसका हो सकता है, इसका यूनिट प्लेस हो सकता है। सेम 6 इंटू 6 36 इसका हो सकता है, अगेन 6 इंटू 6 36 हो सकता है, और 34 यहाँ पे ये भी हो सकता है। यानी 6 किस किस के केस में आता है, सिर्फ आता है जहाँ पे अगर लास्ट में आपका 4 और 6 हो तो फिर स्क्वायर में भी आपका 6 आता है। 4 एंड 6 के केस में स्क्वायर में 6 आता है, तो फिर सिर्फ एक नहीं हो सकता, 19 बाकी सब इसमें हो सकते हैं, राइट। तो आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye, stay tune.